हेलो फ्रेंड्स नमस्ते वेलकम टू मैजिकल हैंड कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम ये आटा बैग मतलब राइस बैग का रीयूज़ करेंगे और तीन यूज़फुल आइडिया बनाएँगे। तो मैंने ये पहले भी यूज़ किया है और अभी ये छोटा सा पार्ट अलग कर लेंगे और इसका मैं नाप आपको बता देती हूँ। और दोस्तों, ऐसे ही वेस्ट चीज़ों से अगर आपने यूज़फुल से कुछ चीज़ें बनाई है तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। और आज का वीडियो पसंद आए तो भी लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। तो सेवनटीन बाय इलेवन इंचज़ का ये नाप है। अब हमने ट्रांसपेरेंट सीट ली है और इसे मैंने थ्री पार्ट में डिवाइड किया है और इसका मैं नाप बता दूं आपको तो 12 बाय 4.5 इंचज़ है इसका नाप। तीन पार्ट हमने कट कर लिए हैं। यहाँ पे हमें जिप लेनी है ट्वेल्व इंचज़ की, इसे स्टिच करके आपको जोड़ लेना है। फिर यहाँ पे आप प्रेस स्टिच कर लीजिए, ऐसे स्टिच करते जाए और प्रेस स्टिच कर ले। तो ये हमारा तीनों पार्ट में हमने जिप अटैच कर ली। उसके बाद आपको करना क्या है, इसके अंदर रनर डाल दीजिए। रनर डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे तीनों पार्ट में आपको रनर डाल देने हैं पहले जिप के अंदर। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो हमने पहले पार्ट कट किया था उसमें स्टिच करके ये ट्रांसपेरेंट सीट वाला जो पार्ट है उसे अटैच कर लीजिए। देखिए, और ये कोई भी मशीन में आप स्टिच कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट सीट और बोरी भी स्टिच कर सकती हैं, तो दिक्कत की कोई बात नहीं होगी। और हम ये बिना पैसे खर्च किए ही तो ऐसे हमें वन बाय वन अटैच करते जाना है। तो ये देखिए तीनों पार्ट हमने अटैच कर लिए। फिर मैंने आप कोई भी क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग ले ले, स्ट्रेट भी ले सकते हैं। तो ऐसे नीचे से अटैच कीजिए और लगाते जाइए स्टिच करके। देखिए ऐसे, और इसे ऊपर की ओर फोल्ड कर ले। ऐसे ऊपर की ओर फोल्ड करते हुए आपको स्टिच कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे भी आपको ऐसे फोल्ड करके स्टिच करना है। और इससे ऊपर की ओर फोल्ड करें और स्टिच करें। और देखिए यहाँ पे मैंने ये हैंडल ले लिया है और इसे आपको ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर लेना है।
तो इसके अंदर आप अपने हिसाब से जो भी सामान रखना है ऐसे रख सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने सिलाई का जो भी सामान था उसके अंदर रख दिया, अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गया, आप देख सकते हो। अब ये बचा हुआ जो बड़ा सा पार्ट था उसे ले लिया है मैंने। देखिए इसका नाप यहाँ से है ये ट्वेंटी थ्री इंचज़ और चौड़ाई इसकी एटीन इंचज़ है। और देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, फाइव इंचज़ पे मार्क कर लेना है। और इसी के नाप से मैंने कपड़ा ले लिया, इसे स्टिच करके जोड़ लिया और फाइव बाय फाइव इंचज़ का ये बॉक्स बना लिया मैंने। आप इसे सारे कॉर्नर पे बना लीजिए और कट कर लीजिए। तो देखिए ऐसे आपको कट कर लेना है। तो ये कट हो गया। अब आप क्या करें, इसे ऐसे पकड़ के स्टिच कर लीजिए सारे कॉर्नर पे और ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए इसे सीधा कर लीजिए पहले और फिर यहाँ पे फोल्ड कर लें। और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे आपको स्टिच करना है, प्रेस स्टिच करनी है आपको ऐसे पकड़ते हुए। तो ये हो गई हमारी प्रेस स्टिच। अब देखिए इसमें यहाँ पे मैं एक स्ट्रिप ले रही हूँ ट्वेल्व बाय फोर इंचज़ की और इसे दो स्ट्रिप हमने ली है, इसे फोल्ड कर लीजिए। तो ये फोल्ड हो गई। अब हम इसे यहाँ पे अटैच कर देंगे दोनों साइड से। तो ये अच्छी सी बास्केट बनकर रेडी हो गई और मैंने सारी लेंगिस इसमें अच्छे से ऑर्गेनाइज कर दी है। तो आप बहुत सारी चीज़ें इसमें ऑर्गेनाइज कर सकती हैं। अब मैंने ले लिया है sixteen by twenty four inches का ये बचा हुआ पार्ट है, उसे लिया है और नीचे से हम कट कर लेंगे इसे और साइड से भी हमें कट कर लेना है। तो दो पार्ट हमारे रेडी है। इसी के नाप से मैंने ये कपड़ा कट कर लिया और इसे स्टिच करके जोड़ लिया है। देखिए स्टिच करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दो स्ट्रिप ले लेनी है जिसका नाप है twenty three by five inches. इससे फोल्ड कर लीजिए और स्टिच कर लें। तो ये हैंडल हमारे रेडी हो गए हैं। इसे आपको यहाँ पे अटैच कर लेना है। सेंटर में आपको जितनी भी जगह रखनी है रख सकते हैं। तो हैंडल अटैच करने के बाद मैंने यहाँ पे जिप ले ली है, इसे यहाँ पे अटैच करूँगी। उल्टा रख के फिर प्रेस्टीज कर लीजिए। प्रेस्टीज करने के बाद सेम वही तरीके से आपको दूसरी साइड का अटैच करना है।
यहाँ पे ये हो गया। अब आपको क्या करना है, इसमें रनर डाल दीजिए, फिर इसे ऐसे फोल्ड करके पूरे राउंड में स्टिच कर ले यहाँ तक। और देखिए ये हो गया। अब यहाँ पे कॉर्नर से ऐसे पकड़िए और यहाँ पे सीधा स्टिच कर लीजिए फोर इंचज़ पे। देखिए यहाँ पे ऐसे मार्क कर लीजिए सेम टू सेम, दोनों साइड आपको कॉर्नर पे स्टिच करना है और ऐसे कट कर लीजिए और इसे सीधा कर लीजिए। और देखिए इसमें बहुत सारा सामान आ जाता है और बहुत ही बड़ा ट्रैवल बैग बन गया है। आप इसे कहीं पे किराना का जो किराने का सामान लेने जाना है तो भी ले जा सकती हैं और बहुत ही अच्छा लगता है, ये यूज़फुल है। तो तीनों चीज़ें हमारी बन गई है आटा बैग से, राइस बोरी से। तो आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।